Tip number four of using pandas like a pro. Tip हमारे पास ये है कि अभी हमने पिछले टिप में बात ये की थी कि हम क्यूरी इस्तेमाल कर सकते हैं और अगर मेरे पास एक्सटर्नल वेरिएबल्स हैं उसको हम क्यूरी में इस्तेमाल करना चाहते हैं तो हम इस तरह स्ट्रिंग कॉन्कैटिनेट कर लेते हैं या फिर एफ स्ट्रिंग के साथ हम मैनुअली लिख रहे होते हैं। तो ये दो तरीके हम यूजुअली इस्तेमाल करते हैं जब हम क्यूरी और एक्सटर्नल वेरिएबल को इस्तेमाल करते हैं। लेकिन ये सब करने के बजाय हम एक्सटर्नल वेरिएबल्स को एक्सेस कर सकते हैं क्यूरी कमांड के साथ। सिंपल हम क्या करेंगे, एट लगाएंगे उस वेरिएबल के आगे जो हमने एक्सटर्नली डिफाइन किया होगा, उससे हम उस क्यूरी को आराम से रन कर सकते हैं।